कॉंग्रिस पार्टी देश की सबसे पुरानी पार्टी के तौर पर जानी जाती है। कॉंग्रिस को लोग सभा चुनाओं में जीत भले ही नहीं मिली लेकिन दोबारा एक पहचान जरूर मिल गई। देखे राहूल गांधी को जीरो से हीरो बना दिया हो। देखे राहूल गांधी के कायकल पर ये रिपोर्ट। राहूल गांधी इस वक्त इंटरनेट पर चाही रहते हैं। देश का के पीम तीसरी बार नरेंद्र मोधी ही बने हैं। लेकिन महफिल तो राहूल लूट ले गए हैं। नए जमाने के नए चुनावू में कॉंग्रिस ने नए प्लेटफॉर्म्स का ही सहरा लिया। सोशल मेडिया पर राहूल की हीरो गिरी ने सभी का दिल जीत लिया। बाकी बच्ची खुची कसर खुद वेजेपी ने पूरी कर दी। दरसल कॉंग्रिस अपना सोशल मेडिया खुब स्ट्रॉंग करती रही। इतना ही नहीं इसके लिए तकड़ी महनत की और पैसा भी बहाया। चुनाव कैम्पेन के लिए वार रूम का गठन किया। साल की शुरुवात में भाशा और शेत्र के आधार पर चार टीमें बनाए गए थी। हर टीम में 900 से 1000 के करीब इंटर्न भड़ती किये गए थे। यानि कि तक्रीबन 4000 लोग कॉंग्रिस और राहूल गांदी के 6 पर काम कर रहे थे। और राहूल गांदी सोचल मेडिया पर अपनी महबबत की दुकान खूल शुके थे। कॉंग्रिस के एड और कैम्पेन की सोच different रहे। जबकि विजेपी का मीडिया सेल अभी भी पुराने अंदाज में कॉंग्रिस पर हमले कर रहा था। विजेपी के एड कैम्पेन धार्मिक आधार पर लोगों को बाट रहे थे। तो कॉंग्रिस के एड कैम्पेन महबबत की दुकान से फ्रेरित थे। राहूल हर्शेत्र के लोगों के बीच गए बात की और उनके टीम ने राहूल को सोचल मेडिया पर जन्नायक करार दे दिया। कॉंग्रिस के टीम ने राहूल गांधी की जो मदद की वो सभी को देखे। लेकिन बिजेपी ने भी राहूल गांधी की मदद और खुद के पैर पर कुल हाडी मारने का भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ी बिजेपी का IT सेल कॉंग्रेस के इशारो पर नाचता रहा कोई आरो बिजेपी पर लगा दिया उसके बाद बिजेपी के मंत्री उसका जवाब देते फिर रहे थे काईबार ऐसा भी हुआ कि बिजेपी के एड, कैंपेंग, कॉंग्रेस के एड और हमली का जवाब उसी तर्ज में दे रहे थे मतलब साथ था कि बिजेपी की आईटी सेल, कॉंग्रेस की आईटी सेल के हाथो खेल रही थी इन सब का नतीजा रहा कि 2021 तक यूट्यूब पर राहूल गांधी 5 लाग सब्सक्राइबर जो की थे उनके वो 7.2 मिलियन तक महज गये इसी तरह इंस्ट्राग्राम फॉल्वर्स का अकड़ा 1.7 मिलियन से 9.4 मिलियन तक महज गया तो रहूल गांधी को पपू का तमगा देने वाली विजेपी ने ही उनको पपू वाली छवी से बाहर निकाल कर हीरो बना दिया रहूल गांधी ने अपमी छवी को बदलने का काम भारत जोडो यात्रा से शुरू किया था और इसी यात्रा में रहूल की सफेद होती उनको सीरियस नेता के रूप में तबदील कर दिया था जिसके बाद सोशल मेडिया के रणनीती ने उनको हीरो बना दिया वहीं लोगसभा चुनाओं के बाद राहूल गांधी की छवी को देखकर एक बात कहनी गलत नहीं होगी कि बिजेपी को लोगसभा चुनाओं में प्रेश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहें सेनियोज भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाथ